कैसे हो आप लोग? I hope सब बहुत अच्छे होंगे। तो हमारा जो आज का सेशन है वो है respiration in one shot, वो भी जस्ट 10 मिनट्स में। पूरी माइंड मैपिंग के थ्रू ना मैं ये टॉपिक आपको लाइफ प्रोसेस का है रिवाइज करवाने वाली हूँ। तो सेशन में स्टार्ट से लेकर एंड तक बने रहना ये जानने के लिए कि इस टॉपिक को रिवाइज कैसे करना है, वो जो जनरली आप नहीं समझ पाते हो। और हमारे सेशन में हमने सब कुछ इंक्लूड किया, डायग्राम्स, आपके जो भी सब टॉपिक्स हैं इस चैप्टर से रिलेटेड, तो मेक श्योर कि आप सेशन में रहो। हेलो एवरीवन, और जल्दी से मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में बता दो कि मैं ऑडिबल और विजिबल हूँ तुम सबको। Hi everyone, hi, how are you? मैं तो एकदम मस्त हूँ, तुम लोग बताओ कैसे हो? तो हाँ हाँ एकदम मस्त हूँ मैं। थम्स अप दे दो, एकदम फर्स्ट क्लास थम्स अप दे दो कि हाँ मैम आप ऑडिबल और विजिबल हैं। ठीक है, तो हम अपना सेशन का रिवीजन स्टार्ट करें। OP noise, thank you so much. Over powered noise भाई, ओवर पावर्ड, आप लोग भी ओवर पावर्ड हो करके हम लोग सेशन स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो जल्दी से नजरें आप लोगों की सेशन के ऊपर हो जानी चाहिए। तो हमारा पहला क्या है, Respiration होता क्या है। अब Respiration हमको पता है जिसमें हम लोग ग्लूकोज का ब्रेकडाउन करते हैं एनर्जी रिलीज के लिए। अब बात ये आती है कि ये ग्लूकोज आया कहाँ से, तो Respiration से पहले क्या हो जाता है, डाइजेशन होता है। डाइजेशन में ही हमारा कार्बोहाइड्रेट किसमें ब्रेकडाउन होता है, ग्लूकोज में। यही ग्लूकोज को हमारा बॉडी जो है वो ब्रेकडाउन करता है टू रिलीज द एनर्जी. खाना हम क्यों खाते हैं, एनर्जी के लिए ही। तो ये खाने से जो एनर्जी आ रही है वो किसके थ्रू आती है, Respiration. अच्छा, अब मैं आपको ये बता दूं, Respiration और ब्रीथिंग दोनों ही अलग अलग प्रोसेस हैं। तो सेशन में ना मैं अभी आप लोगों को Respiration और ब्रीथिंग का डिफरेंस भी बताऊंगी, तो मेक श्योर कि ध्यान से उसको सुनना, क्योंकि आप लोग बहुत बार गलती करके आते हो, Respiration को ब्रीदिंग बना देते हो और ब्रीदिंग को Respiration बना देते हो। Respiration एक सेल्यूलर Respiration है जो सेल के लेवल पे होती है, जिसमें क्या होता है, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है to release the energy in the living organism, उसी को ही हम Respiration बोलते हैं। तो Respiration में क्या क्या होता है, तो देखो दो तरीके से हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम में ना दो फंक्शन हो जाते हैं, एक Respiration का फंक्शन हो जाता है और एक ब्रीदिंग का फंक्शन हो जाता है। कैसे होता है देखो, तो Respiration में क्या होता है, सबसे पहले तो गैशियस एक्सचेंज होता है। गैशियस एक्सचेंज क्या होता है, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को हम इनहेल करते हैं और हमारी बॉडी में जो Respiration होते टाइम पे CO2 release होती है वो CO2 gaseous exchange के थ्रू बाहर निकल जाती है। O2 हम इनहेल करते हैं क्योंकि हमारा जो Respiration हो रहा होता है वो ब्रीदिंग की वजह से ही होता है। ब्रीदिंग में क्या होता है, हम O2 को इनहेल करते हैं, वो O2 फिर किस लिए यूज होती है, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन करने के लिए, ऑक्सीडेशन करने के लिए यूज होती है। और बाय प्रोडक्ट में क्या निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड। यही कार्बन डाइऑक्साइड फिर ब्रीदिंग के प्रोसेस के थ्रू हम एक्सहेल आउट कर देते हैं। ठीक है, और उसी के साइमल्टेनियसली हमारा ब्रेकडाउन ऑफ फूड भी हो रहा होता है, जिसमें क्या होता है, हमारा ग्लूकोज पायरुवेट में कन्वर्ट होता है, three carbon particle, three carbon molecule में। फिर वो पायरुवेट को हम एरोबिक Respiration के थ्रू ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, वो भी कहाँ पर, माइटोकॉन्ड्रिया, कौन सा सेल ऑर्गेनल होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हमारा फूड का ब्रेकडाउन होता है और उसमें से क्या निकलता है, एटीपी निकलता है, जो कि हमारी एनर्जी करेंसी होती है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में दोनों ब्रीदिंग और Respiration हमारा साइमल्टेनियसली हो रहा होता है। जो ब्रीदिंग में हम ऑक्सीजन यूटिलाइज करते हैं, इनहेल करते हैं, वो हमारा फिर ऑक्सीडेशन में काम आ जाता है और बाय प्रोडक्ट जो इसमें निकलता है CO2, वही CO2 हम ब्रीदिंग के प्रोसेस के थ्रू एक्सहेल आउट कर देते हैं। तो ब्रीदिंग क्या है, एक फिजिकल प्रोसेस है जिसमें सिर्फ गैसेस का एक्सचेंज होता है, जबकि आपका ब्रेकडाउन ऑफ फूड क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस है, बायोकेमिकल प्रोसेस है जिसमें आपका फूड का ब्रेकडाउन होता है in the presence of oxygen, और वहाँ वो भी कहाँ पे, ऐसे सेल ऑर्गेनेल में जिसको हम माइटोकॉन्ड्रिया बोलते हैं। Moving on to the next कि ब्रीदिंग क्या होता है। ब्रीदिंग मैंने जस्ट अभी बताया कि inhaling of oxygen and giving out carbon dioxide होता है। ये एक सिंपल सा फिजिकल प्रोसेस होता है जो हमारे लंग्स में हो रहा होता है। अब ये जो लंग्स होते हैं ना, लंग्स में से भी एक स्पेसिफिक लोकेशन होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, एल्वियोलाई। ये एल्वियोलाई के अंदर ही आपका ब्रीदिंग का प्रोसेस हो रहा होता है, गैशियस एक्सचेंज होता है। जो एल्वियोलाई होती है वो एल्वियोलाई बहुत सारी ब्लड कैपिलरी से सराउंडेड होती है। तो ब्लड आपका ऑक्सीजन इनहेल हमने की, वो ऑक्सीजन एल्वियोलाई को दे देता है हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में। एल्वियोलाई जिसने CO2 collect की होती है वो CO2 फिर क्या होती है, ओ सॉरी गलत बोल दिया, हमारा ब्लड जो है वो CO2 लेकर आता है डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में से, वो डिफ्यूजन के थ्रू एल्वियोलाई में चली जाती है और एल्वियोलाई में हमने जो इनहेल करी थी ऑक्सीजन, वो ऑक्सीजन एल्वियोलाई से निकल करके ब्लड में चली जाती है और इस तरीके से डिफ्यूजन प्रोसेस के थ्रू गैसेस एक्सचेंज होता है एल्वियोलाई लेवल पे, और फिर वो CO2 हमारी बॉडी एक्सहेल आउट करके बाहर निकाल देती। तो breathe in and breathe out, you got this, है ना, कितना मस्त सा बोल रहा है, you got this, ठीक है। जापानीज नहीं बोल रही, अरे भैया कौन जापानीज, हिंदी में पढ़ाई है मैं, अरे मैम हिंदी में ही पढ़ा रही भैया, हिंदी में पढ़ा रही, कौन सी लैंग्वेज बोल रही, हिंदी बोल रही है, ठीक है। तो समझ गए ना ब्रीदिंग क्या होता है, फिजिकल प्रोसेस है, कुछ नहीं होता इसमें, सिर्फ ऑक्सीजन और CO2 का diffusion, move in move out होता रहता है बस, और कुछ नहीं। इसको Respiration के साथ मिलाना नहीं है। तो ये आपका एक पाँच मार्क का क्वेश्चन भी है, जिसमें फाइव मार्क का नहीं तो थ्री मार्क का क्वेश्चन तो जरूर है कि ब्रीदिंग और Respiration का डिफरेंस क्या होता है। उसके बाद आते हैं हम Respiration पे, जो कि क्या होता है, एनर्जी हम लोग रिलीज करवाते हैं फूड के ऑक्सीडेशन से। ऑक्सीडेशन ऑफ फूड हमारा कहाँ पे होता है, किस ऑर्गेनल में हो रहा होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा होता है, जिसमें एंजाइम्स ऐसे प्रेजेंट होते हैं, वो एंजाइम्स क्या करते हैं, इसी फूड का ब्रेकडाउन करते हैं और एनर्जी रिलीज करते हैं in the form of ATP। ये एक बायोकेमिकल प्रोसेस होता है क्योंकि इसमें बायोलॉजी भी इन्वॉल्व है और केमिकल्स हमारे एंजाइम्स भी इन्वॉल्व होते हैं, इसीलिए इसको बायोकेमिकल प्रोसेस बोलते हैं। और ये लंग्स के साथ साथ माइटोकॉन्ड्रिया में भी होता है। अब कंफ्यूजन ये आता है कि ये लंग्स में कैसे हो रहा है। लंग्स में ऐसे हो रहा है कि O2 जो हमने इनहेल करी थी वो O2 यहाँ पे यूज हो रही होती है और CO2 जो एक्सहेल आउट की होती है हमने, वो CO2 इसी प्रोसेस के थ्रू बनी होती है, इसीलिए ब्रीदिंग और Respiration दोनों ही रिलेटेड होते हैं। बस डिफरेंस ये होता है कि इसमें हम फूड का ब्रेकडाउन करवाते हैं और वो भी एट द सेल्यूलर लेवल। कौन सा सेल ऑर्गेनल होता है? Mitochondria. ATP in the form of energy. Very good. Moving on to the types of respiration. अब टाइप्स ऑफ Respiration ना दो टाइप्स के होते हैं, वो होते हैं basis of sorry presence of oxygen की बेसिस पे। मतलब ऑक्सीजन अगर प्रेजेंट होगी तो एरोबिक Respiration होता है और ऑक्सीजन नहीं प्रेजेंट होती है तो उसको हम एनारोबिक Respiration बोलते हैं। कौन से Respiration हो गए हमारे? एक हो गया एरोबिक Respiration जो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में हो रहा है होता है, और एक होता है एनारोबिक Respiration जो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में हो रहा होता है। तो एनारोबिक Respiration ना ह्यूमन बींग्स में भी होता है, लेकिन वो सिर्फ मसल्स में होता है हमारी, ठीक है। अब होता क्या है देख लेते हैं। देखो तो पहले मैं आप लोगों को प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन बता देती हूँ। ग्लूकोज हमारा सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल होता है जिसको ब्रेक डाउन करते हैं हम लोग पायरुवेट में, जो कि थ्री कार्बन मॉलिक्यूल होता है, और ये साइटोप्लाज्म में हो रहा होता है। कहाँ पे होता है? साइटोप्लाज्म में। फिर प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हमारा जो फूड है किसमें ब्रेक डाउन होता है? कार्बन डाइऑक्साइड में, वाटर में, और एनर्जी रिलीज होती है, energy in the form of ATP. तो कितने एटीपी रिलीज होते हैं? थर्टी एट एटीपी रिलीज होते हैं, जो कि बहुत अच्छा खासा अमाउंट ऑफ एनर्जी होता है। जितना ज़्यादा हम फूड खा रहे होते हैं उतनी ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है, लेकिन इतना भी फूड नहीं खाना कि हल्क बन जाना है, ठीक है हमने, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है, अब एक आता है हमारा एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में। एब्सेंस एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन भी नहीं बोलेंगे, लैक ऑफ ऑक्सीजन बोलेंगे। क्यों? क्योंकि आप भाग रहे हो, इतनी सारी एक्सरसाइज कर रहे हो, तो आपको एनर्जी ज़्यादा चाहिए होती है। एनर्जी ज़्यादा चाहिए होती है तो तेज तेज सांस लेने लग जाते हैं, तो उससे ऑक्सीजन जितनी यूज़ होनी चाहिए उससे ज़्यादा यूज़ होती है और एक टाइम पे आकर के ख़त्म भी हो जाती है। ख़त्म होने की वजह से उसमें क्या हमारा जो पायरुवेट है वो कार्बन डाइऑक्साइड वाटर में कन्वर्ट होने की प्लेस पे लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि अगेन एक थ्री कार्बन मॉलिक्यूल है और उसमें सिर्फ दो एटीपी रिलीज होते हैं। और ये लैक्टिक एसिड की वजह से हमारे मसल्स में क्रैम्प्स आ जाते हैं, हमको दर्द होने लग जाता है। Thank you devil games, thank you, thank you so much, ठीक है। इसीलिए प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन एटीपी जनरेशन के लिए बहुत ज़रूरी होती है। Anaerobic respiration compare to aerobic respiration थोड़ा सा कम काम करता है, क्योंकि क्योंकि उसमें एनर्जी का रिलीज भी थोड़ा सा कम होता है। तो अगर हमको एनर्जी रिलीज ज़्यादा चाहिए तो हमें एरोबिक तरीके से ही Respiration करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा यीस्ट के अंदर। अच्छा, इससे एक एमसीक्यू बन सकता है आपका, विच और which organism can respire in the absence of oxygen, जो आपके कल वीवॉर में आया था, आई थिंक सो, जो uh, परसों वीवॉर में आया था, जो हमने कुल कुल्लू सर के साथ किया था। तो उसमें डेविल गेम्स, क्या नाम लूँ बेटा, तुम्हारा नाम डेविल गेमर्स ही तो है। तो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में हमारा यीस्ट रेस्पायर करता है, जिसमें से क्या बनता है? एथेनॉल। ये एक ना फर्मेंटेशन का तरीका होता है, उसमें एथेनॉल यू रिलीज होता है? कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी। इसमें भी टू ही एटीपी रिलीज होते हैं। और एक डिफरेंस और होता है, जो एनारोबिक Respiration हो रहा होता है वो हमेशा हमेशा साइटोप्लाज्म में होता है, जबकि जो एरोबिक Respiration होता है वो हमेशा माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। तो ये डिफरेंस भी होता है एनारोबिक और एरोबिक के लोकेशन में। एनारोबिक हमेशा साइटोप्लाज्म में होता है, जबकि एरोबिक Respiration हमेशा माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा होता है। दोनों में एटीपी रिलीज डिफरेंट डिफरेंट होती है, इसीलिए एरोबिक Respiration ज्यादा एफिशिएंट होता है कंपेयर टू एनारोबिक Respiration. ठीक है, एनारोबिक Respiration यीस्ट में होता है जिसमें एथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी रिलीज होती है। अब हमारा यीस्ट एक सिंपल ऑर्गेनिज्म है, उसको एनर्जी की नीड इतनी नहीं होती है, इसीलिए वो एनारोबिक तरीके से रेस्पायर करता है। तो आई होप सबको ये पूरा डायग्राम समझ में आया होगा, जिससे रिलेटेड आपका थ्री मार्कर क्वेश्चन भी आ सकता है और फाइव मार्कर क्वेश्चन भी आ सकता है। फिर लैक ऑफ ऑक्सीजन एरोबिक है या anaerobic? Lack of oxygen anaerobic respiration है, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन की कमी हो रही है, कमी का मतलब वो नेग्लिजिबल ही मानी जाती है। ठीक है, रिवीजन हो गया ma'am, thank you so much. आपके रिवीजन के लिए ही मैंने ये सेशन यहाँ पे लाइव लेके आई थी मैं आप लोगों के लिए, ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि इस टॉपिक में आपको क्या क्या रिवाइज करना है। आई होप सबको इतना पूरा कुछ समझ में आया होगा। Very good, very good devil gamers. तो ये टेलीग्राम का चैनल है जिसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है सेशन के, उसको ज्वाइन कर लेना। इस सेशन से पीपीटी प्रेजेंटेशन आपको वहीं पे मिल जाएगी चैनल पे। और मैम का सेशन पसंद आया तो लाइक कर देना, शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। इसके अलावा ये मेरा शॉर्ट का चैनल है अपना, जिसमें मैं 60 सेकेंड्स में आपके टॉपिक को रिवाइज कराऊंगी, और ये बाकी सारे सब्जेक्ट के शॉर्ट्स के चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इससे आपको एक ट्रिक मिल जाएगी 60 सेकंड्स में चीज़ों को रिवाइज करने की। तो मेक श्योर कि आप इन सबको भी सब्सक्राइब कर लो। होप फिर मिलेंगे चलते चलते, बाय बाय।